आज हम बनाएँगे बेसन के खास laddu, जिन्हें देखकर सभी के मुँह में पानी आ जाता है। छोटे बच्चे हों या फिर बड़े, ये सभी को बहुत पसंद होते हैं। ये laddu स्वादिष्ट होने के साथ साथ हमारी बॉडी में बहुत से फ़ायदे पहुंचाते हैं। आज मैं आप सभी को बताने वाली हूँ कि besan ke laddu बनाने का बिल्कुल सही तरीका क्या होता है। कुछ खास टिप्स भी मैं आपसे शेयर करूँगी, जिससे आप हलवाई से भी बढ़िया laddu घर पर आसानी से बना पाएँगे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और लाइक कर देना। laddu बनाने के लिए जो हमें सबसे पहला काम करना है वो है एक भारी तले की कढ़ाई लेना। फिर उसमें हम डालेंगे देसी घी और जब घी अच्छे से मेल्ट हो जाए, थोड़ा गुनगुना हो जाए, तब हम इसमें बेसन को ऐड करेंगे। अब चमचे से चलाते हुए घी और बेसन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पर टोटल 500 ग्राम बेसन लिया है। अभी मैंने एक कटोरी बेसन ही इसमें डाला है। बाकी बेसन को मैं यहाँ पर बाद में ऐड करूँगी। देखिए, जो हमने बेसन इसमें डाला था वो अच्छे से मिक्स हो गया है। इसमें कोई भी लम्स नहीं पड़े हैं। थोड़ा थोड़ा बेसन ऐड करने से इसमें लम्स भी नहीं पड़ते हैं और बेसन अच्छे से भुन भी जाता है। तो बेसन को आधा आधा करके ही घी में ऐड करें। ऐसा करने से बेसन में बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं दिखाई देगी। तो देखिए, हमारा जो पहले वाला बेसन था वो अच्छे से मिक्स हो गया था तो अब हमने एक कटोरी बेसन इसमें और ऐड कर लिया है। अब इसे भी अच्छे से चलाते रहेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। besan ke laddu बनाने में ये खास टिप होता है कि बेसन में घी हमें एक बार में नहीं मिलाना है। थोड़ा थोड़ा कर कर ही हम इसमें घी डालेंगे और बेसन भी थोड़ा थोड़ा कर कर ही मिलाएँगे। आप देखकर ही समझ गए होंगे कि बेसन में बिल्कुल भी लम्स नहीं पड़े हैं, बिल्कुल दानेदार ये बना हुआ है। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखते हुए ही हमें यहाँ पर बेसन को भूनना होता है। लगातार बेसन को चलाते रहेंगे और धीमी धीमी आंच पर इसको भूनते जाएँगे। पाँच से छह मिनट तक भूनने के बाद फिर से हम इसमें अब घी ऐड करेंगे। बेसन को हमें लगातार चलाते रहना होता है जिससे कि ये नीचे तली में ना लगे, क्योंकि अगर एक बार बेसन नीचे लग जाता है तो उसमें से स्मेल आने लगती है और laddu बिल्कुल भी स्वाद नहीं लगेंगे। इसलिए गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखते हुए लगातार हमें चमचे से बेसन को चलाते रहना है।
देखिए, हमें यहाँ पर बेसन को भूनने में इतना घी डालना होता है कि हमारा चमचा स्मूथली चल सके। ये देखिए, मुझे इसे लगातार चलाते हुए 10 मिनट हो गई हैं और ये बेसन अच्छे से भुनने भी लगा है। अब इसमें से धीमे धीमे खुशबू भी आने लगी है। तो इस स्टेज पर हमें क्या करना होता है, अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे। और बहुत ही खास टिप है जो मैं आपको बताने वाली हूँ, वो है कि अब हमें इसमें डालना है थोड़ा सा पानी। थोड़ा थोड़ा कर कर इस तरीके से इसमें छींटे लगाएँगे। ऐसा करने से क्या होगा, इसका एक एक दाना अच्छे से फूल जाएगा और हमारे जो besan ke laddu बनेंगे वो बहुत ही दानेदार बनेंगे। आप देखते हैं ना हलवाइयों के laddu कैसे दानेदार बने होते हैं, बिल्कुल खिले खिले। वो इसलिए कि वो भी इसी ट्रिक को यूज करते हैं। laddu बनाने में बस थोड़ी सी ये मेहनत होती है कि हमें यहाँ पर चमचे को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना होता है, हमें यहाँ पर लगातार बेसन को चलाते रहना है। अब जैसे जैसे बेसन भुनता जाएगा इसमें से बहुत ही tasty, बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगेगी। अभी हमें यहाँ पर बेसन को पाँच से छह मिनट के लिए और भूनना है। थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए तब तक हम इसे भूनेंगे। ये देखिए कैसे एक एक दाना इसका बिल्कुल खिला हुआ है, बहुत ही अच्छे से ये भुनता जा रहा है। अगर आपको हमारी recipe का एक भी पॉइंट पसंद आ रहा है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही tasty और इजी मेथड से रेसिपीज मिलती रहें। ये देखिए, मुझे बेसन को भूनते हुए 10 से 15 मिनट हो गई हैं। बेसन का कलर कितना अच्छा आ गया है और बेसन अच्छे से भुन गया है, इसमें से बहुत अच्छी खुशबू भी आने लगी है। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। बेसन अच्छे से भुन गया है तो अब हम इसे ट्रांसफर कर लेते हैं एक दूसरे बर्तन में। दो से तीन मिनट तक बंद गैस पर ही बेसन को चलाते रहिए। ऐसा करने से वो नीचे तली में लगेगा भी नहीं और इसका थोड़ा सा कलर और डार्क हो जाएगा। I hope आप वीडियो को जरूर एंजॉय कर रहे होंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। ये देखिए बेसन अभी काफी गर्म है, तो अभी हम इसे एक तरफ रख देंगे और अपने बाकी का काम कर लेंगे।
अब हम लेंगे फिर से वही कढ़ाई, उसे गैस पर रख देंगे और उसमें घी डालेंगे। अब हम besan ke laddu में कुछ खास चीज ऐड करने वाले हैं, जिसे ऐड करने से हमारे laddu बहुत ही healthy और इम्यूनिटी से भरपूर बन जाएँगे। घी अच्छे से गर्म हो गया है तो अब हम इसमें डालेंगे गोंद। गोंद को घी में डालकर अच्छे से भून लेंगे। ये गोंद आपको किसी भी किराना स्टोर पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। देखिए, हमने बिल्कुल थोड़ा सा गोंद इसमें डाला था और ये फूल कर कितना ज्यादा हो गया है। ये बिल्कुल पॉपकॉर्न की तरह फूल जाता है। ये विटामिन मिनरल से भरपूर होता है। हमारी बॉडी में बहुत ही अच्छी मात्रा में कैल्शियम को बनाता है। गोंद के तो बहुत से फायदे होते हैं, जो कि जोड़ों के दर्द को दूर करने में, कमर के दर्द को दूर करने में बहुत फायदेमंद माना जाता है। गोंद को हमने निकाल लिया है। फिर जो इसमें एक्स्ट्रा ऑयल बचा हुआ था उसमें हमने 10 से 15 काजू बादाम को भी भून लिया है। अब इन्हें भुने हुए बेसन में ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। laddu को और ज़्यादा tasty और खुशबूदार बनाने के लिए हम लेंगे 4 से 5 इलायची। इन्हें अच्छे से कूट लेंगे और इनका पाउडर बना लेंगे। इलायची से laddu में टेस्ट तो अच्छा आएगा ही, खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। अगर आपके पास में इलायची का पाउडर है तो आप यहाँ पर 1 चम्मच इलायची पाउडर ले लीजिए और बेसन में डाल देंगे। इलायची को भी बेसन में अच्छे से अल्टा पल्टी करके मिक्स कर देंगे, क्योंकि हमारा बेसन अभी थोड़ा गर्म है तो उसकी बहुत अच्छी खुशबू बेसन में फैल जाएगी। अब जो हमने गोंद को फ्राई करके रखा था ना, ये देखिए कितनी ज़्यादा क्रिस्पी ये बनी है। धीमी धीमी आंच पर ये अंदर तक बहुत अच्छे से पक जाती है। ये गोंद छोटे बच्चे हों या फिर बड़े, सभी को बहुत फायदा पहुंचाती है। अगर आप कोई भी laddu बना रहे हैं, जैसे कि आटे के laddu, सूजी के laddu या फिर besan ke laddu, आप इसे लड्डुओं में जरूर ऐड करें। यकीन मानिए, गोंद से बना हुआ laddu अगर आप रोज एक खाएँगे तो आप बहुत सी बीमारियों से दूर रहेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर गोंद के साथ में कणी को भी घी में अच्छे से भून लें और वो भी इसमें ऐड कर लें। आपको हमारे चैनल पर और भी laddu मिल जाएँगे जो कि बहुत ही ज़्यादा tasty और इजी तरीके से बनाए हुए हैं। देखिए, अब जो हमने बेसन को भून कर रखा हुआ था ना, वो थोड़ा नॉर्मल हो गया है। तो अब हम इसमें मिलाएँगे बूरा। अगर आपके पास में बूरा नहीं है तो आप यहाँ पर चीनी को पीस लीजिए और वो इसमें ऐड कर देंगे।
जितना भी मीठा आपको पसंद है उतना आप यहाँ पर मिक्स कर लें। अब मुझे यहाँ पर बर्तन कुछ छोटा लग रहा था तो मैंने इसको बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया। अब इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और पूरा ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मसल लेंगे। ध्यान रखिए, जब बेसन थोड़ा नॉर्मल हो जाए तभी हमें इसमें मीठा मिलाएँगे। मैंने यहाँ पर आधा किलो besan ke laddu बनाए हैं। आधा किलो बेसन में आधा किलो ही घी लगा है और आधा किलो से ज़्यादा 750 ग्राम हमारा पूरा लगा है। बस अब हाथों की हेल्प से बेसन को अच्छे से मसलते जाएँगे। ये लीजिए, डो बिल्कुल तैयार है। हमने यहाँ पर बूरे को अच्छी तरीके से बेसन में मिक्स कर लिया है। अब इसके छोटे-छोटे laddu बनाकर तैयार कर लेंगे। अभी बेसन थोड़ा सा गर्म था तो इसलिए laddu थोड़े सॉफ्ट बन रहे थे। मुझे वीडियो कंप्लीट करनी थी इसलिए मैंने आपको बनाकर इसे दिखा दिए हैं। जब बेसन पूरी तरह से थोड़ा ठंडा हो जाए तभी आप besan ke ladduओं को बनाइए। बहुत ही अच्छी शेप में बिल्कुल गोल laddu बनकर तैयार होंगे। अब इसे गार्निश कर देंगे थोड़े से पिस्ता और काजू से। लीजिए, तैयार है हमारे मार्केट से भी बढ़िया laddu. तो फिर मिलते हैं किसी और नई और easyrecipe के साथ। Thank you for watching.